हादनिय अध्यक जी पिछले 10 वर्सों में नारी शक्ति के ससक्तिकरण को ले करके अनेक वीद कदम उठाए गए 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 अध्यक के नारी के नेत्रुक में समाज के ससक्तिकरण पर काम किया गया है अब देश की बेटी हिंदुस्तान में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां देश की बेटियों के लिए दर्वाजे बंद हो आज हमारे देश की बेटियां फाइटर जैड भी उड़ा रही है और हमारे देश की सीमाओं को भी सुरक्षित रख रही है आदर्णियां अध्यक्ष्मगते ग्रामीन वबस्ता अर्थ वबस्ता हमारी है विमन सेल्फ हेल्प ग्रूप दस करोड बहने जुड़ी है और आर्थिक गतिविती करती है और ग्रामीन अर्थ वबस्ता को वो नई ताकत दे रही है और मैंजे आज खुशी है कि इन प्रयासों का परणाम है कि आज करीब करीब एक करोण लगपती दिदी आज देश्मगते और जब मेरी उनसे बात होती है उनका जो आत्मविश्वाद देखता हूँ मरा पक्ता विश्वाद हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं आने वाले हमारे कारकाल में तीन करोण लगपती दिदी हमारे देश के अंदर देखें आप कलपना कर सकते गाहों के अर्थ वबस्ता को कितना बड़ा बुड़लाव हो जाएगा हमारे देश में बेटियों के समन जो पहले सोच थी समाज की घर में गुश गई थी दिमाग में भी गुश गई थी आज वो सोच कितनी तीजी से बदल रही है थोड़ा सा बारी की से देखेंगे उधा में पता चलेगा कितना बड़ा सुखत बदलावा रहा है पहले अगर बेटी का जन्म होता था तो चर्चा होती थी अरे खर्चा कैसे उठाएंगे इसको कैसे पढ़ाएंगे उसके आगे की जिन्गी का एक प्रकार थे कोई बोज है इसी चर्चा ही हुआ करते थी आज बेटी पैदा होती है तो पूछा जाता है अरे सुकन्या समरुद्धी अकाउंट खुला के ने खुला पहले सवाल होता था प्रेगनेंट होने पर नोकरी नहीं कर पाओगी पहली ये बात होती थी प्रेगनेंट होने पर नोकरी नहीं कर पाओगी आज कहा जाता है 26 हपते की पेड़ लीव और बाद में भी अगर चाहिए मिलेगी ये बढ़ला होता है पहले समाज में सवाल होते थे कि महला होकर नोकरी क्यों करना चाहती हो क्या पत्री कि सवाल होते थे आज आज लोग पूछ रहे हैं मडम आपका जो स्टार्ट अफ है न बहुत प्रगति कर रहा है क्या मुझे नोकरी मिलेगी ये बढ़ला है आज पूछा जाता है कि बेटी की उम्र बढ़ रही है शादी कब करो कि बेटी की उम्र बढ़ते रही है शादी कब करो कि आज पूछा जाता है बेटी परस्टनल और प्रोफेस्टनल दोनों कामों को संतुलिक कितना बढ़िया करती हो कैसे करती हो अधर्णिय अधर जी एक समय था घर में कहा जाता था कि घर के मालिक घर पे है कि नहीं है आज किसी के घर जाते हैं तो घर महिला के नाम पर बिजली का बिल उसके नाम पर पानी गय सब उसके नाम पर तो परिवार के मुख्या की जगा आज मेरी माता ये बहन से ये बढ़लाव ये बढ़लाव अमरुतकाल में विट्सीद भारत का हमारा जो संकल्पन है इसकी एक बहुत बड़ी शक्ति के रुपे उपरने वाला है और मैं उस शक्ति के दर्शन कर पा रहा हूँ किसानों के लिए आंसू भाने की आदद मैंने बहुत देखी है किसानों के साथ कैसा कैसा विश्वास गात किया गया है कि देश ले देखा है कॉंग्रेश के समय कि कृष्वी के लिए कूल वार्शिक बजट होता था पच्चीस ज़ार करोगी है आदर नेतिक जी हमारी सरकार का बजट है सवाल लाग करोगी आदर नेतिक जी कॉंग्रेश ने अपने दस साल के कारकाल में साथ लाग करोड उप्या का धान और गेहूं किसानों से खरीदा था हमने दस वर्ष में करीब अठारा लाग करोड का धान गेहुआ कॉंग्रेश सरकार ने दलहन और तिलहन की खरीदी नामक मात्र कभी कहीं की हो तो की हो हमने सवाल लाग करोड उप्य से विधिक का दलहन और तिलहन की जी है हमारे कॉंग्रेश के साथियों ने पीएम किसान सम्मान निदिकम मड़ा हुजाया और जब मैंने मेरी पहली टम में यह उजना शुरू की थी तो मुझे आद है कि जूठा नेरेटू की जो फैशन चल पड़ी है गाउं में जाके कहा जाता था कि देखिये यह मोदी के पैस पैसे मत लेना यह चुनाव एक बार जीद गया तो सारे पैसे ब्याद समय तुमसे वापिस बागें का ऐसा जूठ खलाए गया था किसानों को इतना मुरग बनाने की कोशिश की गई थी आधनिये आधनिये द्दक जी पी-एम किसान सम्मान निधी दो लाक असी हजार करोड रुपिये हमने धेड़े पी-एम फसल भीमा योजना तीस हजार रुपिया का प्रिम्या और उसके सामने देड़ लाक करोड रुपिया मेरे किसान भाई दादों को इतना में कॉंग्रेस ने अपने सासनकाल में कभी भी मच्छवारे पशूपालक की तो नामों निशान नह के काम में पहली बार इस देश में मच्छवारों के लिए अलग मंत्रा ले बना पशूपालन के लिए अलग मंत्रा ले पहली बार पशूपालक को मच्छवारों को किसान क्रेडिक कार दिया गया ताकि कम व्याद से उसको बैंक से पैसा मिल सके वो अपना कारोबार बढ़ा सब्सक्राइब किसानरों और मचुवारों इस तिन्ता फिर्फ जानवरों के नहीं होती है जिन्दिके का महत्वपन हिस्सा है आर्थिक चक्र को चलाने में इन पशुओं के अभी बहुत बड़ी भूमिका होती है हमने फूट एंड माउथ डिसीस उससे भारे पशुओं को बचाने के लिए पचांस करोर से जादा ठीके लगाये है पहले कभी तोटाने के अधरने अध्यक में होता है आज भारत में युगाओं के लिए जितने नए आउसर बने हैं ये पहले कभी नहीं बने है आज पूरी वाकेबलरी बदल गही है शब्द पूरे जो पहले के भी सुनने को नहीं बलते थे वो बोलचान के सहच दुनिया में शब्द आ चुके है आज चारों तरफ स्टार्ट अप्स की दुन्ज है इनिकॉंस चर्चा में है आज डिजिटल क्रियेटर्स एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे सामने है आज घीग एकोनोमी की चर्चा हो रही है यह युवाओं के जुबान पर यह नए भारत की नए वकेबलरी है यह नए आर्थिक सामराज्यकी नए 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 परिवेश है नए पहचान के है यह सेक्टर युवाओं के लिए रोजगार के लाखों नए अवसर बना रहे है 2014 से पहले डिजिटल एकोनोमी की साइज ना के बराबन बहुत ज्यादा उसकी